तो दूस्तो आपका स्वागत है तरी सत्ते के अडमी में और आज हम डिस्कस करेंगे चप्टर 7 टार्जन इन स्ट्रेंथ अउव्मेडियल, आज हम जानेंगे टार्जन जप्टर के वारे में इन स्ट्रेंथ उव्मेडियल, आज हम discuss करेंगे numericals based on torsion chapter और twisting moment आप इसे बोल सकते हैं तो सबसे पहले आप numerical देखें first numerical है हमारे पास a solid circular shaft of 125 mm diameter यानि हमारे पास कोई shaft है यह देखें solid circular shaft है इस प्रकार से यहाँ देखें जिसका diameter यहाँ पर हमें given है और हो है 125 mm यहाँ पर लिख देखें d is equal to 125 mm इस transmit 120 kilowatt पावर यानि 120 kilowatt के है पावर है देखें यहाँ पर लिख दीजे पावर किनना है 120 kilowatt at 60 rpm और वो किनने number of revolution ले रहा है per minute 60 कितना 60 find the intensity of shear stress है हमें tau find out करना है shear stress shear stress हमें find out करना है also find angle of twist और हमें theta भी find out करना है angle of twist देखें और यहाँ पर हमें बोल रहा है कि length जो है वो कितनी given है length given है यहाँ पर हमको 7.5 length is 7.5 है take g is equal to 8 into 10 to the power 4 newton per mm square यह है g modulus of rigidity और length तो आप यह सब लिख लिजी जो हमें given है और आप यहाँ पर देखिए सबसे पहले हमें find out करना है share stress तो आपके पास यहाँ पर यह formula है tau by r is equal to t by j is equal to g theta by l तो हमें यहाँ पर tau find out करना है कि हम इतना part ले लेंगे हम जहाँ पर यह power दी है इससे हम सबसे बहले torque find out कर लेते हैं देखिए यह tors and equation है यहाँ से सबसे पहले आप देखिए torque find out कर लेंगे तो horsepower यह पावर जो है किसके बराबर होती है 2 pi nt upon 16000 kilowatt अब आप देखिए यहाँ पर जो हमारे पावर है वो कितनी है इसको जब हम पाई की value रखेंगे तो हमारे पास आजाएगा 717 है तो यहाँ पर हमारे पास आगे 7162.5 newton meter इसको mm में convert कर दीजिए by multiplying it by 1000 अब आप देखिए यहाँ पर हमें T पता चलिए अब J देखिए polar moment of inertia इसको हम easily find out करेंगे by using the formula pi d to the power 4 by 32 तो यहाँ पर formula में आप values रख देगे तो आपके पास आजाएगा 1533.20 mm to the power 4 तो यहाँ आप देखिए आपके पास जे भी आ गया टी भी आ गया और आपको क्या given है आपर आप गीवन है आर क्या रेडियस डायमेटर का half कर दीजिए रेडियस आ जाएगी और यहाँ पर आप formula में रखिए तो यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आगे हमारे पास shear stress 18.686 newton per mm square यहाँ प यहाँ पर theta वो है theta अब आप देखिए theta को find out करने के लिए आपको पता है यहाँ पर कोई भी आप tau by r के सामने g theta by l रख सकते हैं यह t by g के सामने g theta by l रख सकते हैं तो आप इतना portion आप ले ले तो यहाँ पर देखिए इस formula को t by j is equal to g theta by l तो t हमारे पास क्या है torque तो यहाँ 1.5 into 1000 7.5 into 1000 यह हमारे पार length थी shaft की value आपने रख दी और यहाँ पर किसकी value आपने put कर दी है 8 into 10 to the power 4 जो modulus of rigidity है और polar moment of inertia इसकी value आपने put कर दी तो हमारे पास जो theta है वो यहाँ पर आ जाएगा theta is equal to 0.028 radian क्योंकि आपको पता है कि जो हमारे पार angle head of twist angle of twist यह हमारे पास क्या है angle of twist theta यह हमारे पास है 0.028 radian by solving this equation 0.028 radians आप बोच सकते हैं इसको radian और इसको यदि आप degrees में convert करें तो यह आएगा 1.61 degrees यह आगे angle of twist अब आप देखे second numerical देखें यहाँ पर second numerical कह रहा है इस circular shaft of 80 mm diameter यहाँ एक circular shaft है जिसका diameter आपके पास कितना है 80 mm है तो यहाँ पर आप एक shaft draw करने समझने के लिए कि यहाँ पर हमने shaft बना लिए इसका डाया लिख दें 80 mm है जो rpm given है n आपको कितना है 120 if the shear stress not exceed 40 MPa आप इसको MPa और Newton पर mm2 भी बोल सकते हैं तो यानि shear stress कितना है में पर 40 Newton पर mm2 then find power transmitted by a shaft तो हमें find करना है power transmitter यानि power जो power का formula है 2pi nt upon 1000 तो यहाँ पर आपको n तो given है n तो given है but t given नहीं है torque तो torque को आप find out करेंगे by using diameter and number of revolution तो सबसे पहले आप आप क्या निकालने यदि हमें torque find out करना है J निकाल लेंगे polar moment of inertia pi d to the power 4 by 32 d i है मारे पास 80 तो यहाँ पर आप यह आ जाएगा मारे पास 4019200 mm2 the power 4 यह आ गया polar moment of inertia shear stress tau जो है मारे पास 40 MPa given है 40 Newton पर mm2 यह आ गया radius 40 है तो आप यह देखें यह है tors and equation का एक पार्ट है tau by r is equal to t by j यहाँ से हम t find out करेंगे t क्या है torque torque हम यहाँ से find out कर लेंगे क्योंकि tau हमें given है radius पता है J हम find out कर चुके हैं तो हमारे पास tau आ जाएगा 4019200 newton m है और यह newton meter में convert करेंगे by dividing it by thousand तो हमारे पास आ जाएगा 4019.2 newton meter यह हमारे पास आगया torque अब आप easily find out कर सकते हैं पावर यह आप पावर को इस फॉर्मूले में रख देंगे इसको हम क्या कहते हैं एंटी अपॉन में 9550 kilowatt 9550 kilowatt तो यह हमारे पास आगया horsepower यह पावर का kilowatt तो आपने देखा इस question में हमने कैसे find out किया power बलकि यहाँ पर हमें T पता नहीं था तो हम जो torzen equation है उसका use करेंगे यदि हमें polar moment of inertia निकालना है तो diameter की जरुवत पड़ेगी यदि हमें torque निकालना है तो torzen equation को हमें यूज करना पड़ेगा तो इन relation को यूज करते हुए हम torzen से related numerical को कोई भी numerical solve कर देंगे by using torzen equation और by using some formulas like 2 pi nt upon 1000 यह nt upon 9550 kilowatt इससे आप easily power find out कर पाएंगे और torzen equation के जरिये आप कुछ भी tau हो r हो t हो j हो g theta l यह find out कर सकेंगे तो आज की वीडियो हम यही पर end करते हैं जिसमें आपने discuss किया numerical related on torzen इसमें आपने दो numerical पर discuss किया यदि आपको numerical से related कोई भी query हो तो आप तरह सकते academy के comment section में comment करें और अज़े यह वीडियो आप कुछ लगी हो तो please आप इसे like करें बहुत बहुत धन्यवाद